Andheri की क्राइम ब्रांच यूनिट 10 ने दो गांजा सप्लायर को किया गिरफ्तार। तीन लाख तीस हजार कीमत का 20 किलो 700 ग्राम गांजा किया जब्त। क्राइम ब्रांच यूनिट 10 के एपीआई वाहिद पठान को खबर मिली कि दो आदमी गांजा बेचने के लिए गोरेगांव के दिंडोशी इलाके में आने वाले हैं। इसके बाद यूनिट 10 के एपीआई वाहिद पठान ने अपनी टीम के साथ दिंडोशी इलाके में जाल बिछाया, जहां एक एक्टिवा पर सवार दो लोगों को रोका और उनकी तलाशी की, जिसमें पुलिस को इनके पास से एक सफेद रंग की प्लास्टिक की गोनी और एक काले रंग का बैग मिला। इस गोनी और बैग में पुलिस को गांजा मिला, जिसका वजन 20 किलो 700 ग्राम और कीमत तीन लाख तीस हजार है। इसके साथ यूनिट 10 ने इस गांजे को बेचने आने वाले दो आरोपियों को गिरफ्तार किया, जिनके नाम अमित अशोक मिश्रा 29 साल, मोहम्मद फैयाज खान 29 साल। दोनों आरोपी फिल्म सिटी रोड गोरेगांव के रहने वाले हैं। दोनों पर एनडीपीएस की धारा 8 ब्रैकेट के 29 20 के तहत केस दाखिल करने के बाद इन्हें कोर्ट में पेश किया गया, जहां दोनों को 7 जुलाई तक पुलिस हिरासत में रखने का आदेश मिला। वहीं दूसरी तरफ क्राइम ब्रांच यूनिट 7 ने दो ऐसे आरोपियों को पकड़ा है जो लॉकडाउन के दरमियान एक जिले से दूसरे जिले में जाने के लिए नकली ई पास जारी करवाते थे। क्राइम ब्रांच यूनिट 7 के सीनियर पीआई मनीष श्रीधनकर को खबर मिली कि दो लोग लॉकडाउन के दौरान मुंबई से अलग-अलग जिले में जाने के लिए ई पास बनाकर दे रहे हैं। इस मामले में मनीष श्रीधनकर ने नकली ग्राहक बनकर इन आरोपियों से बात की और मुंबई से सोलापुर जाने के लिए ई पास मांगा, जिस पर आरोपी ने यात्रा करने वाले लोगों का कोविड टेस्ट सर्टिफिकेट, गाड़ी चलाने की परमिशन कॉपी, ड्राइवर का सर्टिफिकेट और मोबाइल नंबर मांगा। पीआई श्रीधनकर ने जब ई पास बनाने में कितने पैसे लगेंगे पूछा तो आरोपी ने 5000 मांगे। कोविड टेस्ट सर्टिफिकेट न होने पर 1000 और मांगे। इस पर पीआई श्रीधनकर ने 1000 रुपए उसके बैंक में ट्रांसफर, बाकी के 5000 ई पास मिलने पर देने की बात हुई। इसके बाद आरोपी ने इनको रात 10 बजे इसके बाद यूनिट 7 के पीएसआई संजय सुर्वे और उनकी टीम ने आरोपी द्वारा बताई जगह पर जाल बिछाया। लगभग 11:30 बजे एक आदमी मारुति कार लेकर आया और पुलिस ड्राइवर धुमाल के नाम पर बना हुआ ई पास दिया। इस ई पास पर पुणे ग्रामीण जिला अधिकारी को मोहर लगाई थी। फौरन पीएसआई संजय सुर्वे ने इसे अपने ताबे में लिया और इससे कड़ाई से पूछताछ की तो इसके पास से 5000 रुपये और एक कंपनी का मोबाइल मिला। इसके बाद पुलिस ने इससे दूसरे, दूसरे साथी के बारे में पूछताछ की तो पता चला दोनों रिश्तेदार हैं। दूसरे आरोपी को भी पुलिस ने भांडुप से गिरफ्तार कर लिया और, और दोनों आरोपियों पर आईपीसी की धारा 465, 467, 468, 471, 474, 420 के साथ 34 लगाकर कोर्ट में पेश किया गया, जहां दोनों आरोपियों की 9 जुलाई तक पुलिस कस्टडी में रखने का आदेश मिला।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।